की बात है, जीवा जो है अपने ही घर पर एक कुर्सी पे रस्सियों से बंधा होता है और उसके हाथ भी बहुत टाइट कसे हुए होते हैं। जीवा बहुत ही परेशान होता है। तभी वहाँ पर डिटेक्टिव राहुल पहुँच जाते हैं और वह बोलते हैं कि मैंने तुम्हारे चिल्लाने की आवाज़ सुनी तो मैंने सोचा चलो मैं अंदर चलता हूँ, देख कर आऊँ क्या हुआ है। तो जीवा कहता है हाँ सर आप सही टाइम पे आ गए हैं, देखिए ना मेरे को कोई रस्सी से बांध कर चला गया है, पता नहीं कौन था वो, कोई मेरे पैसे लूटना चाहता था और मैं पिछले एक घंटे से यहाँ पर ऐसे ही बंधा हुआ हूँ, मेरे हाथ में बहुत दर्द है। डिटेक्टिव राहुल पूछते हैं कि आपके साथ ऐसा कौन कर सकता है? तो वह बोलता है कि सर मैं एक बहुत ही बड़ी कंपनी का चीफ एग्जीक्यूटिव हूँ और क्या पता कोई दुश्मन मेरे को ऐसे बंद कर कर मेरे पैसे लेना चाहता हो। सर मेरे को इसके बारे में कुछ नहीं पता, सर आप उसका जल्दी से पता लगा लीजिए। डिटेक्टिव राहुल थोड़ा सोचते हैं और इधर उधर देखते हैं और फिर वह बोलते हैं कि सर आप झूठ बोल रहे हैं, आप एक्टिंग कर रहे हैं, आपको किसी ने किडनैप नहीं करा और आपको ना किसी ने रस्सी से बांधा है। क्या दोस्तों आप मेरे को बता सकते हैं कि डिटेक्टिव राहुल ने ऐसा क्यों कहा? आपके पास सोचने के लिए 10 सेकंड है, ज़्यादा टाइम के लिए वीडियो को पॉज कीजिए। तो दोस्तों अगर आपने ध्यान से देखा हो तो आपको पता चलेगा कि जो जीवा है वह बोल रहा था कि मैं पिछले एक घंटे से ऐसे ही बंधा हुआ हूँ रस्सियों से और मेरे हाथ भी बहुत टाइट रस्सियों से बंधे हुए हैं। लेकिन अगर आप जीवा के जस्ट पीछे देखेंगे एक टेबल पर एक कोल्ड ड्रिंक का ग्लास पड़ा हुआ है जिसमें जो है बर्फ़ अभी तक नहीं पिघली है, लेकिन अभी तक एक घंटा हो चुका है, बर्फ़ बल्कि क्यों नहीं पिघलेगी? तो दोस्तों इससे तो यही पता चलता है कि जीवा झूठ बोल रहा है और इससे ही डिटेक्टिव राहुल को पता चल जाता है कि जीवा झूठ बोल रहा है और उसने अपने आप को खुद रस्सी से बांधा है। लेकिन सोचने वाली बात यह भी है कि जीवा ऐसा क्यों करेगा? तो दोस्तों आपको सोचकर इसका आंसर मेरे को कमेंट में लिखकर बताना है। तो चलिए हम अपनी एक और पहेली देख लेते हैं। तो चलिए ये आपका माइंड टेस्ट करने के लिए है। तो आपको इस लड़की को देखकर मेरे को इसकी करेक्ट शेडो बतानी है। यहाँ पर आपको इसकी 6 अलग अलग शेडो नज़र आ रही होंगी, उनमें से एक शेडो सही है। तो जल्दी से बता दीजिए, आपके पास सोचने के लिए 10 सेकंड है। तो दोस्तों इसकी करेक्ट शेडो है 4th number वाली। तो क्या आपको पता चल गया था? तो इसी बात पे जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो अब हम देखने वाले हैं अपनी थंबनेल वाली पहेली, तो चलिए देख लेते हैं उसे भी।
तो दोस्तों यहाँ पर मायरा एक बहुत ही बड़ी मुसीबत में फंस चुकी है। मायरा अब किसे बचाएगी? एक तरफ है उसका बॉयफ्रेंड बुद्धदेव और दूसरी तरफ है उसके फादर badrinath, जिनके हाथों में गन है। अब वहीं पर अगर हम सबसे पहले देखें, जो बुद्धदेव है उसके पीछे एक गाड़ी आ रही है और वहीं पर जो दूसरी तरफ है badrinath, उसके पीछे जो है मिस्टर मैडमैक्स, जो एक पागल साइंटिस्ट हैं, वो गाड़ी लेकर आ रहे हैं, लेकिन badrinath के हाथ में भी गन है। तो क्या दोस्तों आप मेरे को बता सकते हैं कि मायरा को इन दोनों में से किसे बचाना चाहिए? आपके पास सोचने के लिए 10 सेकंड है, आप अपना आंसर जल्दी से कमेंट कर दीजिए। तो दोस्तों मुझे लगता है कि जो मायरा है वह सबसे पहले अपने बॉयफ्रेंड बुद्धदेव को बचाएगी, क्योंकि अगर आप उसके पीछे देखेंगे तो उसके पीछे जो गाड़ी आ रही है उसमें कोई भी ड्राइवर नहीं है और उसके ऊपर डेंजर का साइन लगा हुआ है और वह बहुत तेज़ रफ्तार में आ रही है। तो उसे सबसे पहले तो बुद्धदेव को बचाना चाहिए। वहीं पर अगर हम दूसरी तरफ बात करें तो जो मिस्टर मैडमैक्स हैं वह एक पागल साइंटिस्ट हैं, लेकिन है तो इंसान ही, वह गाड़ी रोक सकते हैं और अगर वह नहीं भी रोकेंगे तो badrinath के हाथ में जो है एक गन है, वह उसके टायर को पंचर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों क्या आपने भी ये सोच लिया था और इसका जवाब पता लगा लिया था? तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप हमारी ये वाली वीडियो भी देख सकते हैं। तो thank you.